Hello friend, popular TV serial Gumm Hai Kisi Ke Pyaar में के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि सालों बाद सभी से करवा चौथ वाले दिन मिलने आई अक्का साहेब तो वहीं अक्का साहेब ने दिया सभी और रजत को अपना आशीर्वाद। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ करवा चौथ वाले दिन भाग्यश्री और घर वालों की खुशी के लिए सभी रजत के लिए करवा चौथ का व्रत रख लेती है तो वहीं सई को खुश करने के चक्कर में रजत सभी के लिए बहुत ही प्यारा सा सरप्राइज़ प्लान कर लेता है, जहां सभी छत पर चली जाती है करवा चौथ की पूजा करने के लिए और रजत का इंतज़ार कर रही होती है कि तभी रजत सभी को प्यार भरा सरप्राइज़ देता है। तो वही रजत सभी को गुजराती और मराठी दोनों लैंग्वेज में सबके सामने प्रपोज करता है और उसकी जम के तारीफ करता है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि जहां सभी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है, लेकिन तभी रजत उसकी इंसल्ट करते हुए कहता है कि ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है, ये सब मैंने सही की खुशी के लिए कहा है, इन सब में कोई रियलिटी नहीं है, ना मैं तुमसे प्यार करता हूँ और ना ही कभी प्यार करूँगा। तो वहीं सभी रजत के इस बिहेवियर से काफ़ी ज़्यादा अपसेट हो जाती है और वापस अपने घर रोते हुए चली जाती है, जहां सालों बाद अक्का साहिब सभी और अपने परिवार वालों से मिलने के लिए भोसले निवास आ जाती हैं, जहां अक्का साहिब को देखते ही सभी इमोशनल होके और शॉक्ड हो जाती है। उसे ईशान के साथ साथ अपना सारा अतीत याद आने लगता है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि जहां अक्का साहिब काफ़ी ज़्यादा खुश होती है ये देखकर कि सभी अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुकी है और अपने उसने शादी भी कर ली है। तो वहीं अक्का साहिब रजत से मिलने जाती हैं उसे अपना आशीर्वाद देने के लिए, जहां रजत को देखकर अक्का साहिब इमोशनल हो जाती हैं और उनकी आंखें भर आती हैं। तो वहीं अक्का साहिब रजत को अपना आशीर्वाद देती हैं और कहती हैं कि आज तुम्हें देखकर मुझे ऐसा लगा कि मेरे सामने मेरा बेटा ईशान ही खड़ा है। जहां अक्का साहिब सभी और रजत दोनों को अपना आशीर्वाद देके चली जाती हैं, तो वहीं रजत को सभी के अतीत के बारे में पता चलता है, जिसे जानकर रजत को सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा बुरा लगता है कि सभी ने अपनी छोटी सी लाइफ में क्या कुछ नहीं सहा है। तो वहीं दोस्तों सभी का सच जानकर रजत के दिल में बढ़ेगी सभी के लिए इज्जत और भी ज़्यादा। तो दोस्तों और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।